हेग व्यूवर्स अगर आप भी एटल थैंक्स एपकी यूसर हो और आपको यह प्रॉब्लम आ रही है जब भी आप अपने एपको यूस कर रहे हो ओपन कर रही है यह प्रॉब्लम बहुत सारी यूसर को आ रही है इसका मेंली डीजन है नेटफर्क इशू अगर आपके इंट सब्सक्राइब करें वीडियो को सब्ह़सिच करने के बाद उसको глаза को मैं उस्प्राइब करने के बाद जिस प्रोब्लमे आ रही है उसको में पश्मिली सर्च कर लें तो आपको सार्च कर लिए मैंनि Ayam के आप को सेर्च करने के बाद यहां पे आप Nick् का जिकर है तो एक बढ़ अप्टेट जरूर कर लिजीगा अगर बाइचा सब्टेटका प्टिन नहीं दिक रहे हैं एक बार अनिस्टॉल करके फिर से इस्टॉल कीज़ेगा ने अपको आपकी प्रॉब्लम बिल्कुल सौलफ हो जाएगी इसके बाद एक और सैटिंग भी करने पड़ेगी डिवाइस की सैटिंग पया जाना है सेटिंग पारने के बाद निचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहां पर एक option हमें शो होगा मारे सेटिंग में apps का तो apps वाले option पर क्लिक कर देते हैं इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर एक option आएगा manage apps का इस पर क्लिक कर देना है manage apps में क्लिक करने के बाद यहां पे हमें सारे apps शोओंगे यहां पे हमें उस app को सर्च करना है जिस app में हमें problem आ लिए तो यहां से मैं अपने app को सर्च कर रहा हूं आपको भी वहां पे सर्च कर लेना है और उसको open कर लेना है open करने के बाद सबसे पहले storage पर जाना है 스ीज بया के बाद storage का clear catch कर देना है आपको यहाँसे storage का clear catch करना है और clear data मत कीजेगा उससे आपका data है delete हो सकता है इसके बाद app permission पर आ लाना है और सारी permission one by one enable कर देनी है ध्यान रखना कि कोई भी permission यहाँसे स्टॉरेज पर आने के बाद स्टॉरेज का क्लेर कैश करना है यहांसे परस जात्ते राद याँ सारी परमीशन नियंयबल करना है tiyaan रख सो सके लिए deny नहीं करनी है तो one by one सारी permission यहां से enable कर देता हूँ other permission पर जाता हूँ यहां पी सारी permission enable कर देता हूँ आपको भी same step follow करना है जो मैं कर रहा हूँ जिससे आपकी problem solve हो जाए तो other permission में भी सारी permission मैंने लगबग enable कर दी है आपके उसके बार निचने scroll down करना और यहां पर एक option देखेगा रिच्टिक डाटा यूसेज के यहां पर wifi और mobile डाटा शो और है तो इन दोनों को हमें यहां से enable कर देना है waiver और mobile डाता को enable करने के बाद निचे the scroll down करना हो यहां पर इडिफोल झापशन देखेगा इस पर क्लिक कर देना इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर फोर्श टोप कर दीजिए अपने आपको एक पर रिस्टार्ट करें रिस्टार्ट करने के बाद ट्राय किजएगा आपके सारी प्रॉब्लम बिल्कुछ सॉल्फ हो जाएगी तो फीटियो का लाइक जुरूर करें